दिल्ली दमकल विभाद सेवा के परमुख अतुल गर्ग ने बताया है कि फायर डिपार्टमेंट को आधी रात को सूचना मिली जिसके बाद मौके पर 13 फायर ब्रिगेट की गाड़ियां पहुचे इस आग में करीब 60 से भी ज्यादा जुपड़ियों आग की चपेट में आ गई है और फिलहाल आग पर काबू पालिया गया है ये घटना गुकल पूरी इलाके के पिलर नंबर 12 के पास में हुई है वहीं इ चुरूब में पांच गाड़ियां बेजी थी जो कि आग हमेशा थोड़ी जल्दी फैलती है बात पर जो हमारे अफसर गए उन्होंने बताया कि सब्सक्राइब ज्यादा बढ़ी है तो हमने टोटल तेरा जो है फायर टेंडर फेज़े ये आग बहुत तेजी से फैली और इसमें क्याता कि क्योंकि ये रबड़ की जो टायर वगरा होती इससर का मेटील इससर की दुगाने यादा थी वापर इस बज़ा से आग जो है बहुत फास पहली और जब आग हमने बुझाई तो उसके बाद जब हमने साथ लोग की बाड़ी मिली जो की चार्ट थी बिल्क है तो अभी तक की ये पॉजिशन है सर आग की बुझ का देखिए अभी ठीक से पता नहीं चल पाया है क्योंकि सारी जुक्या जल गई है जब हम लोग पहुंचे थे तो आग काफी बड़ी थी क्योंकि आग बड़ी का रिजन यह था क्योंकि प्लास्टिक टायर इस तरह के मेट्रील वहां जाता था जो दुकाने थी और उसे जैसे आग स्प्रेड होगी है कारणों का भी पता लगा जा रहा भी कुछ नहीं कहा सकता है आग क्यों लगई है इसमें सिलेंडर भी बहुत थे पर सिलेंडर फटे वे जो है नहीं थे बतला ऐसे फटने की वो नहीं आई अब है कि इसलेंडर कई निकले है है हम लोग ने निकाले भी हमारे आजमीं ने हो फटे बबी नहीं थे कितनी जुग्या थी और कितनी युखया देके करीब गईया का रिपोर्ट आया है कि जल गई है अभी लोग कितने ते ये अभी जो है नहीं बताया सकता है क्योंकि काउंटिंग होगी उसके बाद बताया जाता है